एक एंकाउंटर मुटिवेर्ड में उसकी नयथ हो जाती है। उसमें मुझे अपने साथियों के साथ सवा साथ साल तक, साथ सालों तीन महिने तक मुझे जैल मेरेना पड़ा। कई-कई मर्दबा जमाना त्याजिकाया लगए गई। लेकिन नतीजा सब तरफ से फर्रा एक 26-27 की जो कोटली है उसके अंदर आप आप अपने आपको कैसे सर्वाइव कर सकते हैं। क्रिम्नल्स के अंदर वर्दी की साथ को बच्चाय रखना कितना बहुत उकूर था। तो सभी ने सोचा कि मैं तूट चुका हूँगा, उतना मैं कर पाऊँगा। लोगों को यह उम्मीद नहीं थी। लेकिन मैं आपको यह बताना चाहता हूँ। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप खाने की प्लेट लेके बठें। और खाने के पहले निवाले में कोई ऐसी अन्मॉन्टेट चीज़ आपके खाने में आए, जैसे चिपकले की पूछ हो, दाल में कोई कंकर पत्तर हो, कोई मरवेचुए की हड़ी हो, और आपको खाना चुड़ना पड़े, और यहां तक आपके से कोई शिकायर तक नहीं कर स दोस्तों, मेरा नाम हिमानसु सिंग राजावत है, और मैं राजस्तान पुलिस में के इंस्पेक्टर हूँ, मैं अपनी कहाने की शुरुआत करूँ, तो शुरू होती है राजस्तान के पाली जी लेके एक छोटे से गाउं भीटवड़ा से, जहां पे हम परिवार में करीब साथ लोग हैं, और मेरे पिता एक शिक्षक हैं, हम पांच भाई बेन को, जहां तक संसादन मौझूद थे, उन्होंने पूरी कोशिश की कि हम पड़ लेके काबिल बन जाएं, उस समय में इतने बड़े परिवार की जिम्मेदारी का खर्च उठाना अपने आप में एक चु न्हाने के लिए साओथ में चला जाता था, कभी बुम्बाई, कभी मदरास, अलग-लग बजिनस में काम कने चला जाता था, लेकिन मेरी सोच तोडी सीन से से डिफर्एंट थी, में चाहता था कि मैं सर्कारी सेवा में जाऊं, और सरकारी सेवा के साथ मेरी चुषए थी कि उनिफर्म सर्विस जोइन करूँ, मैंने अपने 12th की पढ़ाई पूरी की और उसके बाद उधेपुर शहर में पढ़ने गया, उस समय में मुझे उधेपुर शहर में पढ़ने के लिए जाना मेरे लिए बहुत बड़ी बात हुआ करती थी, उसका खर्च वहन करना और वहां बहुत मुश्किल था, लेकिन फिर भी माता पिता ने मुझे वहां उधेपुर बेजा और मैं एक होस्टल में रहा, हाथ से खाना बना था, और मैंने अपने ग्रिजिशन के डिगरी पूरी की, ग्रिजिशन के डिगरी के बाद में, मैंने ये रास्तान पुलिस का फॉम भर अपनी तेहरी चालू करने वाला था, उसी दर्मियान एक confliction हो गया गर में, मेरी शादी की बात को लेकर थोड़े सा कोई मदवेद हो गया, और बात इतना बड़ा कि मेरे माता-पिता ने कहा कि जब तुम अपने खुद के फैसले खुद ले रहे हो, और गर की नहीं सुनते ह तो तुम अपने जिन्दगी के फैसले भी तुम खुद ही लेना, तो दोस्तों आप मेरे हलात पे हस सकते हैं कि जब मैं अपने आने वाले कल को बदलने के लिए निकला था, तब मेरे पास जेब में चंद रुपे थे, और कपड़े वही जो पहनने को लिए थे, मैं के लिए वो भी सविस्वक्ट की तैयरी कर रहा था, अब सिर्फ चार महिने बचे थे, एक्जाम की तैयरी करना था, फिजिकल एग्जामिनेशन होता है इसमें, उसकी भी तैयरी करना था, और रहने की जगा मिल गई, लेकिन खाने, पीने की और मार्क दर्शन की, कुछ कित की जॉब मिली, मैंने उसको स्विकार की, मैं शाम को होटल जाता, और वहाँ बहुत से कॉल्स आते हैं, आप जानते हैं होटल में बहुत सारे कॉल्स वगर आते रहते हैं, तो मैं राद बर वहाँ अपनी डूटी करता, उस दर्वियान में पढ़ भी लेता था, और अली हमको करने होते थे, मैं रोज जाता है, हर रोज वो उसकी प्रयास करता, और पूरे दिन आने के बाद में रूम में खुद का खाना बनाता, दोस्त के साथ जाता, और पढ़ाई करता था, दोस्तों कहते हैं ने कि अगर सच्चे मन से, और द्रट निश्चे से कोई काम किया जाए तनिश्ची दूर्प से सफ़लता मिलती है, मैं उस एक अलप अवदी में, मैंने वो पूरा जो मेरा एश्विमेंट था, मेरा गोल था, मैंने पूरा किया, और मैं राजस्तान पुलीज में एर जे समिंस्पेक्टर सेलेक्ट हो गया, 1999 में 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 टेनिंग स्टार्ट होई, टेनिंग के दौरान पूरे साल मैंने काफी अच्छी मैनत की, और वहां पे जो हमारे कोर्सेज हों थे, उसके अंदर होर्स राइडिंग, फाइरिंग, पीटी, परेड और काफी जो कोर्सेज हैं, उस सभी में मैंने काफी अच्छा परदर्शन किया, मैं अवल रहा महां पे, और इसी की बदोलत, तत्कालीन जो गह मनती थे, राजस्तान सरकार, उन्होंने मुझे आउट्डॉर बेस्ट का खिताब दिया, यह मेरे बहुत बड़ी बार थी, उसके बाद मेरी पोस्टिंग हो गई रासमान जिले में, रासमान जिले में मैं अपने कर्टविन काम के परती मेरे लगन और सीनियर्स का मेरे उपर फेथ, धीरे-धीरे-धीरे मेरे सम्मान होने लगा था, पुलिस में मुझे एक अच्छे थानदिकारी करूप में देखा जाता था, और जंता में भी में लोग प्ली था, उसके बाद मेरा पोस्टिंग उड़ैपुर जिल पाइच्ट आएए एक बार मैं अपने थाने में अपने जवानों के साथ काम कर रहा था, यह पासे कॉल आता है, यह आपको हैड़कार अबार रहे हैं, मैं जाता हूं मेरे सीनियर्स बहां बेटे थे, उन्होने मुझे बताया कि आपको एक बड़े कृम्ण को पकड़ ने क की जो टीम बनाएगी उसमें आपको सेलेट किया मेरे बहुत खुशी की बात ही कि इतने लोगों में पूरे डिस्टिक के अंदर मेरा सेलेक्शन हुआ बने बात को लेकर अब उस टीम के साथ मैंने अपना काम का प्राणाम किया उस मुलजीम के बारे में पता करने लगे हम उस स्टेट जाके डूनने लगे और एक इसी गटना करम के दोरान आपने सुना होगा दोस्ता दोहजार पांच में सवराबुदीन एंकाउंटर केश हुआ था यह वही सवराबुदीन था जिसको हम पकड़ना चाहते थे और एक एंकाउंटर में उसकी मैत हो जाती है इस के बारे लगे और देश की नामी जो एजिंसीज हैं उन्होंने अपनी जांच परताल कि उसमें मुझे अपने साथियों के साथ सवा साथ साल तक साथ सालों तीन महीने तक मुझे जैल मेरेना पड़ा विशे यह था कि जीवन में आप किसी एक काम में किसी संवान जनक स्थिती में हो सकता है आप अपनी जॉब कर रहे होते हैं आप किसी बड़े क्रिमिल को पकड़ना चाहते हैं और वहां गए और उसके बाद में आप जहल में हैं दोस्तों शैसंस कोट हाई कूट सुप्रीम कोट कई कई मर्दबा जमारा त्याचिका हैं लगए गई लेकिन नतीजा सब तर को भी वहां लेके गए पूरा केस के जो सारे हमारे एक यूस थे हम सब लोग वहां गए तो वहां मुंबई में के सेंटरल जैल तलोजा है काफी बड़ी जैलों में से हिंडिया की उसमें का है सेकृर्टी जॉन अंडा सेल बोलते हैं जिसको ओल शेप में उसका होता है गया अब बड़ा ताजूब करेंगे कि जहां हम रहें वहां एक तरफ हम पुलिस वाले थे और एक तरफ देश के टॉप लेवल के क्रिमिनल्स थे आपने नाम सुने होंगे अंडरवर्ड में अभू सलेम अरुन गवली चोटा राजन से रिलेटेड डिके राओ मालेगाव ब्लास्ट के लोग दोस्तों एक तरफ हम पुलिस के अधिकारी थे और एक तरफ देश के टॉप लेवल के क्रिमिनल्स आप ये मान सकते हैं कि एक क्रिमिनल्स के अंदर वर्दी किस्था को बच्चाय रखना कितना महत्वपूर्ण था वोरा समय जरूर था लेकिन उसके बा जो भी जेल जाता है उसको भेजता हमेशा पुलिस वाला ही है तो क्रिमिनल्स हम पुलिस वालों के हाँ हाला कि हम जेल में थे लेकिन क्रिमिनल्स जो है पुलिस वालों के परती एक एक गलत सोच रखते हैं एक विरोधाबास एक रिवेंच जो है उनके मन में होता है तो वो हुम सीधे हम से नहीं लट सकते थे लेकिन वो जब भी कुछ खाना देने के लिए आते थे तो खाने में को ऐसी चीज्ज डाल देते थे ताकि हम खाना नहीं खा सकें हम परिशान रहें और वो बदला लेने की नियत से वो इस तरह की कारवी करते थे हमें पता था कि नियती को जो मंजूर है वो हो जाएगा लेकिन हमको दढ़ता से और साहस से अंदर रहना है दोस्तों कही बार नई आता था तो वो नई बाल काटते वक्त जबरन कट लगा देता था वो एक रिवेंज का एक पार्ट था लेकिन इट इस पार्ट अप जॉब नियती को जो मंजूर था हम गए जैल में रहे और उसी दर्टा के साथ रहे दोस्तों आपको बताता हूँ कि इस जीवन में बुरा वक्त बहुत कुछ चिज़े लेके आता है हमारे जीवन को नेस्ता नाबूद कर देता है लेकिन उसके बावजूद भी जीवन के बहुत महत्वपून सबक हम को सिखा के जाता है और उस बुरे वक्त में भी यदि चाहे आदमी तो क्या बहतर ढून सकता है ये बहुत महत्वपून बात है दोस्तों जब जमानते होना बंध हो गया तो मैंने कोशिश की मेरी इंग्लिश थोड़ी कमजोर थी मैं इंग्लिश की किताबें पढ़ने लगा मैं डिक्सनेरी की पूरे के पूरे वर्ड्स पांच-पांच-चच़बार पढ़ लिये थे मैंने और उनको यूज करता है मेरे साथ में सीनियर पूर्स अफसर्स थे IPS लेवल का अफसर्स थे तो मैं उनसे भी इंग्लिश में बात करता था मेरी इंग्लिश ठीक होगी थी फिर मुझे लगा कि मैं ग्रेजुशन करती ही सीधा ही पुलिस में आ गया दिवाग में कितना सकारात्मक में रह सकता हूं मैं कोशिश करता था गंटो एकसाइस करता था कि रात को नीद आ जाए एक 26-27 की जो कोट ली है उसके अंदर आप आप अपने आपको कैसे सर्वाइव कर सकते हैं ये चीजे में ने शिकी ये सामने बात नहीं है लेकर उसके बावजूत भी जब परस्तितियां ऐसी आती है तो निश्यत रूप से आदमी को कोई न कोई इसके रास्ते निकालने चाहिए और वो मैंने किया दोस्तों वक्त बदलता है सुप्रिम कोट ने हमें जमानत दी जमानत देने के बाद मैं जब मैं रहा हुआ तो सभी ने सोचा कि मैं टूट चुका हूँगा मैं अपना आपको बदल चुका हूँगा अब मेरे में वो शमता नहीं रही होगी कि मैं पहले जितना अच्छा काम करता था पुलिस के लिए उतना मैं कर पाऊंगा लोगों को यह उमीद नहीं थी लेकिन मैं आपको यह बदाना चाहता हूँ कि मैं दुगनी जोश ताकत और उर्जा से वापस लोटा और मैंने कोशिश की कि पहले मैं जो पुलिस को देता था उससे भी बेहतर देने की कोशिश करूँ और मैंने दिया भी और आज भी नएने चलेंज को लेने के लिए मैं तयार रहता हूँ वो साथ साल और तीन मैंने मेरे जिन्दगी के खत्म कर देने वाले नहीं थे उससे मैंने बहुत कुश सिखा मैंने जिन्दगी में ऐसे ऐसे टॉप लेवल के आथर्स की मैंने किताबे पड़ी मैं खुद मोटिवेट हुआ आज मैं लोगों को बताता हूँ वक्त बुरा आता है लेकिन बहुत कुछ चीज़े ले जाता है आप चाहो तो उसमें अच्छी चीज़े ढून सकते हो मैं लोटा मेरा परमोशन हुआ सरकार ने वापस मुझे पोस्टिंग भी दी और वक्त बदला उसके बाद मुझे उस केस से भी बरी होना था पुलिस की नौकरी के साथ-साथ हमने चार साल तक पूर एक केस की स्टडी की केस पर फोकस किया और बंबे पेशी पर जाते थे नौकरी से और आपको बताऊं उस केस में मैं बाईज़त बरी भी हुआ यह बहुत बढ़ी बात थी हमारे लिए पुदर जन जैसी बात थी एक तरब हमारे उपर ट्रिबल मटगा केस था और एक ट्रब हम पुलिस के काम कर रहे थे यह बहुत महतुबन बात थी केस से हम जीते हैं और दोस्तों यही सीखा कि के विक्ति बुरे वक्त में पूट के बिखर जाते हैं और कुछ लोग संभल करके निखर जाते हैं जीवन में बुरे वक्त आते हैं जीवन कभी विएक जैसा नहीं रहता लेकिन इस बुरे वक्त में आप क्या बहतर कर सकते हैं वो आप पे निरवर करता है अंत्वे में आपको एक बात कहना चाहूँगा मुश्किलें दिल के इरादे आजमाती है सपन के परदे निगाहों से हटाती है मुश्किलें दिल के इरादे आजमाती है सपन के परदे निगाहों से हटाती है हौसला मतहार गिरकर ओ मुसाफिर ठोकरे इंसान को चलना सिखाती है ठोकरे इंसान को ज़र जय हिंद्रे इंसान को ज़र इस वीडियो के बारे में अपनी राए नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें